आज का वीडियो स्पेशली वुमिन्स के लिए है जिसमें हम बात करने वाले हैं PCOS के बारे में इसके causes and symptoms जानेंगे तो देखें PCOD का full form है polycystic ovary disease जिसे आम बुलचाल की भाशा में हम PCOD या फे PCOS भी कहते हैं यह ना महिलाओं को प्रभावित करने वाली एक common सी problem है health problem जो हार्मोन में आसंतुलन या फे hormonal imbalance के वजा से होती है PCOD से पीडित महिला के शरीव में जो मेल हार्मोन होते हैं यानि एंडोजेन का स्तरना बढ़ जाता है और एवं अंडाशे पर सिस्ट बने लगती है तो वही PCOD में प्रेग्निंसी हासल करने में यानि conceive करने में थोड़ा सा चुनोती पूर्न ये situation हो जाता है ये problem आजकल काफी common हो गई है और इसके बारे में सही जानकारी होना भी आपके लिए जरूरी होता है तो इस वीडियो के माधियम से हम आपको PCOS के बारे में विस्तार से बताएंगे कि इसके लक्षन क्या होते हैं कारण क्या होते हैं और उप्चार कैसे आपको करना है ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले इसके causes के बारे में बात करते हैं तो इसके बहुत सारे कारण है जैसे हार्मोनल आसंतुलन जैसे मैंने आपको बताया PCOS का मुख्य कारण ना हार्मोनल इंबालन्स होता है जिसमें estrogen और pregesterone किस तर में बदला होता है ठीक है और दूसरा कारण है अनुवान शिक कारण अगर आपके परिवार में PCOS का इतिहास है तो यह आपको भी हो सकता है तो वही unhealthy lifestyle और unhealthy food अगर आप खाते हैं रोजाना बाहर की चीज़े खाते हैं unhealthy lifestyle जीते हैं सही से अपने ख्याल नहीं रखते हैं exercise नहीं करते हैं तो भी आपको यह problem हो सकती है और next कारण ने दोस्तों अधिक वजन मतलब की weight gain होना आतरिक वजन या मुटापा, obesity भी PCOS का एक प्रमुक और बहुत ही महतोपून कारण होता है ठीक है तो वही ने दोस्तों इंसुलिन का आज समान उत्पादन अगर आपके शरी में आज समान तरीके से इंसुलिन का लेवल बढ़ रहा है तो इसके वजह से भी आपको PCOS हो सकता है ठीक है इसके साथी stress अगर आप लेते हैं आपको बहुत ज़दा tension से life में तो इसके वजह से यह आपके health पर असर डालता है hormonal imbalance होते हैं और इसके वजह से unhealthy lifestyle और stress के कारण भी आपको PCOS हो सकता है ठीक है diabetes की समस्या वाले वेक्तियों में PCOS बहुत आसानी से होता है तो वही उच्छरत्यचाप यानि hypertension भी PCOS का यह कारण है उसकी समस्या को और भी बढ़ा देता है ठीक है thyroid भी एक problem है दोस्तों जसमें ठेराग ड्रांती की समस्या होने पर भी आपको PCOS की problem face कनी पर सकती है और ना PCOS महिलाओं की उम्रे के साथ भी बढ़ता है खास तोर से 30 साल की उम्रे के बाद और अनिया आसपश्ट कारण भी होते हैं किस टाइम पर आपको डॉक्टर को विजिट करके अपना ट्रीटमेंट आगे का करवाना चाहिए ताकि आपको further fertility में problems ना हो और pregnancy आप आसानी से conceive कर सके नई तकनीक के साथ आपके लिए प्रेश करते हैं HY 5-in-1 Magnetic Wireless Charger ये wireless Apple compatible device charging stand बिल्ट किया गया है with 12 pieces strong magnets जो provide करता है आपके cell phone की accurate alignment और इसकी सबसे अच्छी quality है इसकी anti-slipping and place saving design इसमें सबसे अच्छा feature जो आता है वो है alarm clock and night light के साथ और हाँ यहाँ पर खासियत इस gadget की वो है 15 watt adapter आएगा जो आपके device को सिफ एक घंटे में 80% quick charge कर देगा एक ही charger stand पर आप अपने multiple devices को charge कर सकते हैं जैसे आप अपने smartphone, smartwatch और wireless earbuds को एक साथ इसे वाइकनी के लिए आप visit करें हमारे Amazon store टे इसकी link आपको वीडियो के description में दी गई है तो यहाँ पे इसके symptoms की बात करें तो बालों का जढ़ना इसमें होता है बहुत ज़ादा आपको hair fall होता है तो अच्छा में न कील, मुहासे, pimples, breakouts आपको हो जाते हैं तो वही mood swings होते हैं आपके आन्यमित मासिक धर्म, irregular periods या फिर periods के दौरान बहुत ज़्यदा आपको bleeding होती है या कम bleeding की problem होती है टाइम पे periods नहीं आते हैं अगर periods आ भी गए हैं तो इसमें आपको बहुत ज़्यदा painful periods को face करना परता है तो वहीं दोस्तों अगला कारण है गर्बधारन करने में आपको बार-बार problem आती है यहां तक की गर्बबाद भी हो सकता है अंचाहे अंगों पे न आपको unwanted hairs आते हैं लबकी जैसे कि आपकी chin, आपका face, आपके chest, feet, paid आदी पे आपको unwanted hairs हो जाते हैं ठीक है और वो भी बहुत जल्दी जल्दी उनकी growth होती है और अतियदिक वजन का बढ़ना यानि अचानक से आपका वजन बढ़ गया है साथी थोड़े से आपको जो में लक्षिन मता रही हैं उसके साथी वो symptoms नजर आ रहे हैं तो ये PCOS या PCOD के ही लक्षिन होते हैं ठीक है और हाँ, depression of anxiety का होना, testosterone star का उच्छ हो जाना, insulin पती रोध होना, नीन का ना आना, सर में दर्द होना, थकान लगना आदी ये सारी चीज़े ना दोस्तों, PCOS के लक्षिनों में आपको नजर आते हैं, ठीक है अगर आप भी इस तरह के लक्षिन फेस कर रहे हैं, कम से कम दो से ज़्यादा लक्षिन फेस कर रहे हैं अगर आपको अपने periods में changes नजर आएं, जसे सही डेट पे आपको periods नहीं आ रहे हैं, लेच हो रहा है या फिर जल्दी periods आ रहे हैं, कम bleeding की problem हो रही है, irregular periods हो गये हैं तो सही time पे इलाज कराएं और अपने आपको और सती अपनी फटी नीटी को हमेशा healthy रखें